हेलो गाइज गूड मॉनिंग कैसे हो आई होप अच्छे ही होंगे आज के न्यूव लोग में आपका स्वागत है आज कर ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और हमारे यहां तो हलकी हलका कोहरा भी शुरू हो गया है क्योंकि दो तिन दिन एक दिन बोंदा बांदी रही तो दो दिन तक दोप दिखाई नहीं दी और आज कुल में लागे मौसम ठीक था थोड़ी बहुत दोप भी निकली है और ठंड भी कम है ठंड तो आपके भी अच्छी होने लगी होगी ठंड में अच्छा खाईएगा मस्त रहेगा और बच्के रहेगा आज मां आपको दो खुश ख़बरी देना चाहते हूँ एक मेरी बुवा सासिक है उनकी पूर्ति का आरियस में स्लेक्शन हुआ है वो अश्डियम की पोस्ट पे होगा और बनिता सिंग सोरान नाम है उस बच्ची का और वो चार साल से अच्छी मेहनत कर रही थी तो उसका आरियस में कलियर हो गया कल रात को ही उसका रजल्ट अनाउंस हुआ है तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी दो खुश ख़वरी हैं आपको भी मेरी ख़वर अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक कोमेंट करके अवस्य बताएगा ये हमने पोधों की थोड़ी सी कटिंग कर दी है देखिएगा कटिंग के बाद कितने प्यारे और सुंदर लग रही हैं और एक दो पोधा है जिसकी कटिंग नहीं हुई है ये देखिएगा देखने में थोड़ा सा अजीब सा लग है और एक इनकी भी पोधों की कटिंग हो गई है लग बग दो तिन पोधों की कटिंग हो गई है एक दो बाकी रहे गई है ये अनसूल पड़ाई कर रहा है और सरीता सबजी काट रही है और कोको गाजर के वेट में इंतिचार कर रहा है कब गाजर मिले और कब मैं खाऊं मिल गई भी गाजर इसको फोको फोको किये खास है गाजर है फोकी गाजर खास है फोको सब कुछ खा पहे महीं गाजर प्याज टमाटर पुरकुरे चेपस सरीता सबजी की तयारी में जूटी हुई है अलू गाजर की सबजी बनाएगी तो वो काट रही है और बच्चे अपनी पढ़ाई कर रहे हैं यह देखिएगा दोनों बच्चे अपनी पढ़ाई पर जूटे हुए हैं अब मैं ब्लोग को एंड करते हूँ अगर आपको मेरी व सब्सक्राइब करना नहीं भूलें फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई